हेलो गुलिस, welcome and welcome back to YouTube channel. आप सबका स्वागत है इस LG seva पे। तो उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। और मेरे को जाना है कहीं बाहर, तो उसके लिए मैं हो चुकी हूँ रेडी। तो फटाफट नाश्ता करते हैं और मैं और मम्मी जाएंगे कुछ प्रोग्राम के लिए। तो उसके लिए आपको मेरे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है और कमेंट्स करना है क्या आप इस जगह को जानते हैं कि नहीं, और अगर जानते हैं तो जय माता दी ज़रूर लिखेंगे। आज की डेट पे बहुत ही प्रस्तुत है। तो इस तरीके से हम पहुंच गए हैं katro, और katro में आए हैं KUWARI MATA के घर पे दर्शन करने के लिए। और दर्शन करने के पहले मैं बता दूं, आज यहाँ पे पहुँचनी का प्रोग्राम है और पहुँचनी क्या होता है उसको मैं आप सबको ज़रूर बताऊंगी। तो यहाँ पे हम एंट्री कर लेते हैं। एंट्री करने से पहले हमें नारियल फूल का दुकान मिलता है, फिर उसके बाद उनके एंट्री गेट है, घर है, जहाँ पे दर्शनार्थी लोग भी बैठे रहते हैं, आ, वेट करते हैं, लाइन लगाए रहते हैं। और यहीं पे जवारा रूम भी है। यहाँ पे बच्चे लोग भी आए थे उनके दर्शन करने के लिए। और आज आंगन खाली खाली है, कुछ ही देर में भर जाएगा क्योंकि यहाँ पे अभी पहुँचनी का कार्यक्रम होगा। पहुँचनी का मतलब होता है जैसे कि किसी के घर में माता आया रहता है, बच्चों को माताओं को चिकन पॉक्स कहते हैं, तो उसके लिए विदाई देते हैं, जिसको शीतला में पहुंचाया जाता है उसी को पहुंचनी कहते हैं। तो उसमें बहुत सारा नियम लगता है, डांग निकालना पड़ता है और मारन वाला चलता है तो मारन करना पड़ता है, रैली निकालना पड़ता है, भोजली उठाना पड़ता है, बहुत सारी करनी पड़ती है। तो उसी के लिए आज यहाँ पे बहुत भीड़ लगने वाली है, तो आप मेरे वीडियो पे बने रहेंगे। और इन लोग भी पहले से आ चुके हैं क्योंकि यहाँ पे भीड़ लग जाती है, भीड़ के कारण माता का दर्शन नहीं हो पाता है और वो जो सुझाव देती है उसको हम सुन नहीं पाते हैं, तो उसके लिए सबसे पहले आ चुके हैं। हम लोग को पता नहीं था ऐसे ऐसे आज होने वाला है, यहाँ जब आए हैं तभी हमें भी पता चला है। तो हम उसका वेट करेंगे और वेट करके हम आपको इस वीडियो से ज़रूर दिखाएंगे। आप भी जय माता दी ज़रूर लिखिए। तो यहाँ पे KUWARI MATA अपने आसन में बैठी हुई है, फिर श्रृंगार कर लेती है और श्रृंगार करने के बाद में यहाँ पे पहुँचने का कार्यक्रम शुरू हो जाता है। जिनको जिनको नारियल भेंट करना रहता है, फल भेंट करना रहता है, उन लोग कर लेते हैं और सेवक का इंतजार करते हैं। कुछ भी कार्यक्रम हो, माता बिना सेवक के, बिना सेवा से नहीं निकलती, क्योंकि सेवा से उनको शक्ति मिलती है।
आशीर्वाद मिलता है, उनका साहस बढ़ता है। तो सेवा बगैर कुछ नहीं, यही माना जाता है। तो लंगूरे लोग आते हैं और सेवा बजाते हैं, तभी माता को जोश आता है। तो इस तरीके से सेवक लोग का इंतजार करते हुए माँ आसन में बैठी हुई है और यहाँ पे वो उनका मितानिन है और वो उनका जो नवरात्रि के टाइम पंडा बैठता है वो वो लड़का है। आपने देखा ही होगा जवारा विसर्जन में वो खप्पर भी पकड़ते हैं। और इस तरीके से होता है पहुँचनी का कार्यक्रम। पहुँचनी के कार्यक्रम में नीम की पत्ती, नींबू का हार और और जो भी जो चढ़ता है माता रानी को उसको सबको चढ़ाया जाता है। और जिनके घर में जो माता आता है उनके घर में इसको ले जाया जाता है। इसमें भी बहुत ही सारी खर्चाएं आती है, नियम कानून रहता है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए आज है माँ कुंवारी के माता के घर में पहुँचनी का कार्यक्रम। तो आप सब भी दर्शन कीजिए और पहुँचनी कैसा होता है उसको भी आप देख लीजिए, जान लीजिए। तो मिल कहीं भी मिलने से पहले आप ऐसे पहुँचनी का दर्शन अगर करते हैं तो आपका सारा दिन अच्छा जाएगा, आपका पूरा साल अच्छा जाएगा, आपकी पूरी लाइफ अच्छी जाएगी, ऐसा माना जाता है। तो आज यही मेरे साथ हुआ है और इस तरीके से पहुँचनी का कार्यक्रम होता है। पहुँचनी मतलब ये पूरा एक जवारा की तरह होता है जिसमें बहुत ही ज़्यादा खर्चा भी आता है, लोगों को बुलाया जाता है और मान सम्मान भी किया जाता है। सेम ये उसी टाइप का होता है। ये लाइव का मेरा दूसरे बार पहुँचनी देखना हो रहा है। फर्स्ट बार मैं गोड़ेला में देखी थी, जो गोड़ेला वाले माता पहुँचनी किए थे उस समय मैं बहुत छोटी थी और आज मैं आज भी मैं माता के लिए छोटी ही हूँ, लेकिन मेरे को याद रहेगा ये पहुँचनी देखना कैसा होता है, कैसे मनाया जाता है। आप भी देखिए और कोशिश कीजिए ऐसी ही पहुँचनी वाले कार्यक्रम में आने का और माता का दर्शन करने का, उनके चरण स्पर्श करने का, उनसे आशीर्वाद लेने का। ये ऐसा मौका बार-बार नहीं मिलता, ये बहुत ही कम होता है ऐसा कार्यक्रम। क्यों? क्योंकि खर्चा आता है, मेहनत लगता है, मान सम्मान लगता है। सबसे बड़ी बात माता को मनाना सबसे बड़ी बात होता है। तो माता हर घर में नहीं जाती, जब भी न्योता रहता है, जब भी बुलावा रहता है तभी जाती है। तो वो स्वीकार करना चाहिए और आज वो स्वीकार करी है उनके घर में जाने के लिए, तभी ये कार्यक्रम हो रहा है, पहुँचनी का कार्यक्रम। सारा कार्यक्रम होने के बाद में उनके घर जाएंगे और ये सबको विसर्जन करेंगे, ठंडा करेंगे, तब जाके वो अपने घर आएगी, अपने आसन बैठेगी और लोगों को प्रसाद बांटेगी। तो ऐसा ही आषाढ़ महीने में वो आ, जुड़वास, जुड़वास भी मनाया जाता है, वो भी बहुत ही बड़े धूमधाम से होता है। मैं कोशिश करूँगी आपको इस जुड़वास को, जुड़वास का वीडियो दिखाने के लिए, तो आप मेरे वीडियो पे बने रहेंगे। और अगर आप मेरे को जानते हैं तो एक लाइक ज़रूर बनता है, और आप KUWARI MATA को जानते हैं तो कमेंट्स में जय माता दी ज़रूर लिखेंगे। और KUWARI MATA का जगह का नाम है katro, दुर्ग katro, छत्तीसगढ़। आप भी आइए, दर्शन कीजिए और अपनी समस्या को समाधान कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।